तो पहले तो मैं आपको एक बेसिक सा केस स्टडी देता हूं मुझे बताओ अगर ये एप्रिल है और ये मार्च है और आपने अगर डिसेंबर में रिटार्मेंट लिया हुआ है अगर आपने डिसेंबर में रिटार्मेंट लिया हुआ है तो क्या हो सकता आपके साथ डेटा ऐसे आएगा कि मैं रिटा सालरी फिटी तांद रुपीज पर मंद हमें तो पूरे प्रीविएश 2021 का डेटा चीए तो उन्होंने सालेरी पर मंद दिया है व्लीज दाओन रुपीज पर मंद तो मुझेногा स्लाइस सालेरी करने के लिए कितने से मल्टिप्लाइ करूं में यहां पर प्लीज रिप्लाइगा गाइस एप्रील से मैं तो जॉब तो बहुत पच्ची साल से कर रहा हूं कि डिसेंबर एंड पर मेरा रिटायर्मेंट हो गया और क्वेश्चन में डेटा दिया गया सालेरी फिप्टी ताउदन रुपीज पर मत लेकिन मैं तो इंकम कंपीट करता हूं होल प्रिविएस एयर का तो मैं कितने मन से मल्टिप्लाइ करूं यहां पर कि अरे एबल माई क्वेश्चन कि डिसेंबर तक होगा न कि डिसेंबर में रिटार होगे हां तो कितने मन से मल्टिप्लाइ करो बताओ ना मुझे तो प्रिविएस एयर का इंकम चाहिए सब्सक्राइब करें से मल्टिप्लाइ करो ना अब्यस है तो एक्जाम में मिस्टेक मत करना बहुत सारे बच्चे जोज जोज में 12 महने से मल्टिप्लाइ कर देते हैं नोबडी गेट सैलेरी आफ्टर रिटार्मेंट तक कि आपको लेना होता है ठीक है ना फिर कोई अलाव सब्सक्राइब कोई यह परक्यूजित होंगे अभी तक आपने पड़ा नहीं परक्यूजित लेकिन कुछ भी परक्यूजित से अगर आपको दिये होंगे तो कुछ 5000 का वैल्लियो आ रहा है पर मद्टिप्लाइब क्या करूं लेकिन क्योंकि अभी आप यहां पर रिटायर हो चुक्या हो तो आपको कंपनी पेंशन का भी डेटा देगी कि सर पेंशन जो है ना पेंशन पेंशन ट्वेंटी ताउजन रुपित पर मन्त है इसको कितने से मल्टिप्लाइब करूं तो सर इसको त्री मन्स से मल्टिप्लाइब करना पड़ेगा क्योंकि पेंशन हमको डूरिंग इंप्लाइमेंट तोड़ी ना क्या मिलता है ग्रैचुटी के जैसे ग्रैचुटी डूरिंग इंप्लाइमेंट भी मिल सकता है ग्रैचुटी आफ्टर इंप्लाइमेंट भी मि आपको 3 months नेना होता है pension जो होता है ना बाट salary given during the period of retirement आपको यहां पे salary मिलती है तो मुझे बताओ salary taxable है की exempt है इस प्रिड में आपको pension मिलता है post retirement आपको pension मिलता है तो यह taxable होगा की exempt होगा तो मेरा सवाल है आप से खो आप लोगों को चुना लगाना कितना आसान है यह है taxable ठीक है ना central government का employee हो या state government का employee हो इनका salary taxable है की exempt है salary exempt है central government या state government का employee होगा तो आपको लगए tax नहीं लगता उनको था पड़ा अपने ऐसा कहीं पड़ा अपने मुझको बताओ ना मतलब तुम लोग अपने मन से income tax law of chip rule मना रहे हो क्या कहीं पर नहीं पड़ा क्या आप लोगों ने मुझे बताओ अभी तक हमने जितने भी इंक्सेबल होते पुलिस डिपार्टमेंट के employees taxable होते soldiers के उपर भी tax लगता है सब कुछ taxable है एक्जम क्यों रखेगा गवर्मेंट जब आप अगार कमा रहे हो तो आप इंकम कमा रहे तो आप टैक्स बोर हो ना तो मैं आपको क्या बता रहा हूं जब government employee का salary taxable है तो उनका pension भी तो taxable होना चाहिए ना एक्दम सिंपल सा logic है अगर अगर यह नो मैंने taxable थे तो यह तीन मैंने भी taxable होने चाहिए बुल जादा completed है क्या है समझना नहीं एकदम सिंपल सी बात बताया मैंने आप लोगों को कि सर पेंशन जो होता है ना वो taxable ही होता है पेंशन कभी exempt होता ही नहीं है तो यह देखो मैंने क्या बोला सर पेंशन जो है ना पेंशन अनकमिटेट पेंशन अगर एक्जाम में दिया अनकमिटेट पेंशन मतलब मंतली पेंशन दिया जाता है यह मंतली मंतली मतलब पर मंत के लैंग्वेज में जो लिखा जाता है यह fully taxable to all employee जब मैं all employee बोलता हूं तो इसमें government और non-government employee दोनों आते हैं गवरी का किसी के पास नंबर होगा तो उसको बोलो नाव कि वो शिस ट्राइंग टू लॉग इन अगें अगें गवरी आर्यू देर नाव यह सर्व ओके कुछ इशू हो रहा है कि आपका network के साथ हां सर्व ओके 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 ठीक है कभी-कभी ना ऐसा issue होता है न तो आप बंद करके पूरा आप बंद करके restart करना होता है तो देख लो मतलब क्या है नेटवर्क का issue है तो कुछ नहीं कर सकते है डिवाइस का issue है तो आप बंद करके आप लॉग-इन करते तो हो जाता है ठीक है तो यह committed पेंशन की बात कर ली मैंने आपको इतना समझ में आया जो भी मैंने बोला अभी तक ना अभी अभी स्मार्ट हो जाते है उसका कोई प्रॉब्लम नहीं अब दूसरा एक्जामपल एप्रिल से वह जॉब कर रहा था डिसेंबर तक भाई ने जॉब किया तो 20 ली स्प्रेड में उसको सालेरी मिल रहा था जैनिवरी में उसको 20 ताउदन का पेंशन मिला फेबरुवरी में भी उसको 20 ताउदन का पेंशन मिला लेकिन जब मार्च का मेहना चालू हुआ तो उसके मेहन में आइडिया आया ठीक है ना आइडिया चाहा आया कि मैं अभी रिटायर तो हुई चुका हूँ मैं गाओं में घर बना लेता हूँ यह बुड़े लोगों को ना घर बनाने का अलग से ना मतलब जज़बा होता है रिटार्मिन के बाद अभी कुछ दिन बचे इस दुनिया में रहने के खुशी-खुशी रहके निकल जाना है ना लेकिन उनको खुशी-खुशी रहना नहीं होता उनको न ये पैसे बहुत आया रहते है यहापे ना रिटार्मिन पर लेकार जाता है घर बना लेगा घर में इटालियन मारबर लगा लेगा तो पागल हो जाता है और जब घर का काम होगा चालू करता है तो उसको पता चलता है कि पैसे कम गिर रहा है और फिर वो पेंशन का जाके employer से बात कर रहा है इस हम जो employee और employer से बात चालू है कि सर ये 20,000 आप मुझे कब तक दोगे तो employer बढ़ा है जब तक तु जिन्दा रहेगा तब तक देना पड़ेगा तो बोलता है सर वो future तो जाने दो मुझे काम कर दो ना आज ही मुझे lump sum पैसे दो ना तो आपको नहीं लग रहा दिस इस वेरी risky decision first of all lump sum पैसे लेना pension का अरे आपके बुड़ावे का सारा है ये pension को lump sum नहीं करना चाहिए ना जब तक जिन्दा रहोगे तब तक मिलते रहेगा तो मिलते रहने तो ना यार दवाई का खरचा खाने पिने का खरचा इसमें से आराम से निकल जाएगा खुशी-कुशी मर सकते हो तुम लोग अभी अब तुमारा age 65, 68, 70 हो चुका है अभी तुमको जाके लंसम लेनी की क्या ज़रूरत लंसम पैसा नहीं लेना आता है लेकिन कुछ-कुछ लोगों के घर में मजबूरी होती है या किसी-किसी की decisions होती है कि वो लंसम लेते है उस पेंशन को बोला जाता है committed pension जो लंसम लिया जाता है ना उसको committed pension बोला जाता है कुछ ना कुछ तो मजबूरी रहेगी बैचारी की इसलिए उसने commute किया हुआ है लेकिन क्यूंकि हमें discourage करना है हमें discourage करना है हम नहीं चाते कि employees को commutation मिले है हम discourage करते है इसलिए हमने इसको taxable भी रखा है और exempt भी रखा है मतलब यह fully exempt नहीं होगा fully taxable भी नहीं होगा कुछ इसका component exempt होगा कुछ इसका component taxable होगा हाँ यहाँ पे अगर आप government employee हो अगर आपने pension को commit किया अगर आपने lump sum pension ले लिया lump sum अगर अपने lump sum pension ले लिया तो वह exempt हो जाता है 1010 A में government employee होगा तो आपको कुछ बताने की ज़रू होती नहीं है government employee होता है lump sum amount इसके हमने fully exempt है के रखे मैं government employee की बात नहीं करा है मैं private sector वालों की बात कर रहा हूँ तो यह committed pension यह हाँ पर कर रहा है तो कि अब employer बोलता है भाईया मैं आपको committed तो दे दूँगा पूरा पैसा लंसम करके दे दूँगा लेकिन क्योंकि यह life expectancy से link है ना कि कितने साल साल तक आप जियोगे यह calculation इतना easy नहीं है are you getting this कि किसी का भी मरने का time fix नहीं है न वो life expectancy वो बहुत detailed formulas होते हैं तो detail formula मतलब कितना pension आएगा हमें नहीं पता लंसम मतलब 20,000 रुपया तो परमंद आपको दिया जा रहा है लेकिन लंसम में कितना आएगा वो हमें नहीं पता वो करने के लिए आक्चुरी करके professional होते हैं आपने कभी सुना है क्या एक्चुरी यह वर्ड सुना है अपने एक्चुरी असर सुना है हां एक्चुरी आर ग्रेट mathematicians उनका maths बहुत स्ट्रॉंग होता है उसके भी कुछ levels of exams होते हैं मुझे उत्मा उसका exams उगरा का जबदा डिटेल नहीं है लेकिन जो insurance company में insurance का premium वगरा जो compute करते ना कि इतना ही premium आएगा LIC का premium अपने देखा होगा तो 6037 ऐसा एक दम precise premium होता है क्योंकि उनको inflation को कंसिडर करना पड़ता है उनको life expectancy को कंसिडर करना पड़ता है उनको कितने लोगों की इस साल डेथ होगी उसकी probability लगानी पड़ती है तो दे डू lot of permutation and combination and they determine that number तो मुझे ये कभी मत पूछना कि सरे लंसम नंबर कैसे आया मुझे नहीं पता हो आपको आपको कभी encourage करेगा क्या कि 100% आप कमिट कर लो 100% पेंशन कमिट कर लो जल्दी बोलो कभी आपको encourage करेगा इसे आप लंसम पैसे लेने गए हो लेकिन क्या 100% पैसे लंसम देगा आपको सोचो ना नहीं वह भले आपको जरू होते हंड़ेट परसंट मतलो मैक्सिमम एक काम कर लेते हैं 60 परसंट आप लेलो तो 60 परसंट जो नंबर आया ना मान लेते वह नंबर आया मेरा इसकी बात हो रही है तो इसको डिवाइट बाइस परसंट अगर में करता हूँ तो इस इक्वल अगर करता तो यह पहले तो समझा क्या आपको अगर अगर यह नहीं समझा तो मुझे इससे समझाना पड़ेगा कि जो 60 परसंट नंबर था ना वो 12 लाग था तो 100 परसंट नंबर इस इकॉल टू हमच यह करना पड़ेगा आपको मैंने क्या बोला समझा यह समझा तो यह 100 परसंट नंबर एक्जाम में नहीं दिया जाता याद रखो एक्जाम में से नंबर को लिंक किया गया है ठीक है ना अब मुझे बताओ दो टाइप के बुड़े में आपको दिखाता हूँ एक बुड़ा जो यहां पे है ठीक है ना एक बुड़ा जो यहां पे है यह जो बुड़ा है यह खुश इसले क्योंकि इसको ग्राच्यूटी भी मिला है और कम बुढ़े है तीक है ना लेकिन इसको ग्राचुटी नहीं मिला है खाली कम्यूटेट पेंशन मिला है दो बुढ़ों में बुढ़ा नमबर वन बुढ़ा नमबर टू या टकल्या और बाल वाला बुढ़ा जैसा भी आपको बोलना है आप मुझे बता दो ग्राचुटी का एक कहा धाल को दो आधा किसको दो एक चरणे का ग्राचुटी है तो यहाँ पर कपिशाए मिल रहे हैं तो हमने वन बाइट उर्ग दिया उन बाइट्प परसेंट आपेंट्शने सथी पर वरेने करेते परिशन मेंव देंगे ठीक है ना अगर 50% of 20 lakh of gross committed pension gross committed pension हम यहाँ पर exam करेंगे मेरे example कि अगर मैं बात करो तो 20 lakh का 50% होता है 10 lakh मुझे मिला था 12 lakh तो खाली 2 lakh taxable होगा आरिव गेटिंग दिस यह समझा आप लोगों को में क्या बता रहा हूं क्यूंकि इसको ग्रैचुटी नहीं मिला था 50% of total gratitude will be exempt total वाला नंबर में ने पहले लिकार के रखा था उसका 50% 10 लाग होता है मुझे मिला था 12 lakh लेकिन अगर ग्रैचुटी रिशिट वाला बुड़ा होगा और उसको भी कमिटेट पेंशन मिला होगा तो गवर्मेंट बोलता है इसको जादा एक्जम्शन देनी के जरूरत नी इसको वन तर्ड अफ ग्रॉस नंबर एक्जम्ट करो इसका वन तर्ड अगर मैं करता हो तो आता है 6,67,000 तो वो माइनस कर दो आप तो 12,00,00 में से अगर मैं माइनस करता हो 6.67 तो मेरा टैक्सेबल वाल्यू आ जाता है 5.33 यहां पर टैक्सेबल 5.33 आता है यहां पर 2,00 टैक्सेबल आता है बोलो समझ रहे आपको जो ग्रैचुटी रिशिट वाला है उससे हम दादा टैक्स लेते है जो ग्रैचुटी नौट रिशिट वाला उससे कम टैक्स लेते हैं यह क्लियर है क्या ये सिए सब्सक्राइब अब मुझे तुम खाली इतना बता दो मार्च महने में मुझे ग्रैचुट अप मार्च महने में मुझे पेंशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा जो मंतली पेंशन होता ना यहां पर तो मैंने कमिट कर लिया 60% उसका टैक्सिबिलिटी बढ़ा दिया मैंने बारा लाग रुपया यहां पर मिने ले लिया है तो मार्च महने में मुझे पेंशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा यह पहले बता दो मेरी शुरुवात नहीं रुपया पर मन से हुई थी ट्वेंटी दाउदन रुपीद पर मन से हुई थी मैंने उसका 60% कमिट कर लिया बारा लग रुपया मैंने लंसम ले लिया अब मुझे बची हुई मेरी जिंदगी में मुझे पेंशन मिलेगा या नहीं मिलेगा मिलेगा ना हंडेट परसेंट कहां मिने कमिट किया है मैंने खाली 60% कमिट किया है न तो मिलेगा कितना मिलेगा वह मैं पोच रहा हूं परसंटेज में में बता देता हूं 40% लेकिन 40% किसका निकालो 40% कौन से अमाउंट का निकालो जल्दी बोलो ना हर मेनी मिलने माल आईगे 20% 40% of 20,000 का 20,000 का निकालना पड़ेगा ना क्यूंकि वही तो मंतली पेंशन का तो यहां पे मुझे 8,000 मिलेगा तुमको समझा मिने क्या बोला ना समझा सर लाइफ टाइम तक ये मिलते रहेगा लाइफ टाइम तक मिलते रहेगा मिलते रहेगा जब तक मैं जिन्दा हूं तब तक मिलेगा ठीक है ना तो यह होता है पेंशन का पूरा का पूरा कॉंसेट कॉंसेट समझा तो हम क्या करेंगे हम पहले थेरी पढ़ ले थ सर अनकमिटेट पेंशन होगा तो government employee होने मतली 5 दिसकाहंट नहीं जो committed pension होता है ना sir वो 1010 A में exempt होता है और एक exempt किस तरीके से होता है government employee होगा lump sum pension की कुछ तो मजबूरी रही होगी बेचारे की जो उसने commit कर लिया तो हमने बोला government employee होगा तो fully exempt करो other sector employee होगा तो पूछो उसको कि gratitude भई यह आपको मिला है उसने बोला हा तो वं थर कर देना उसने बोला ना तो वन बाइटू कर देना तो आपको पता है वन बाइटू इस greater number तो 50% होता और यह 33% होता है लेकिन निकालना किसका होता है full amount का निकालना होता है गलती हाँ पे student क्या करते एक्जाम में सर टैक्सेबल कमिटेट पेंशन निकालना होगा तो तो पेंशन कमिटेट पेंशन रिसीवड माइनस पेंशन एक्जम्टेन अंडर 1010A कर लोगे तो बैलेंज जो हो जाएगा वो टैक्सेबल होने के बाद भी अनकमिटेट पेंशन चालू रहता है मेरे एक्जामपल में 60% कमिट करने के बाद भी 40% का साइकल चालू रहता है इसको भूलो मत यह मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है बहुत ही हाथ जोड के मैं आप से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि प्लीज इसको मत भूलो ठीक है ना तो यह पेंशन का कॉंसेप्ट हो गया मैं अभी आप लोगों के लिए एक क्वेस्टन दे रहा हूं आप लोगों को उस क्वेस्टन को रीड करना है और मुझे इसका अंसर निकालके देना है फटा-फट दे अंक लगी ये ये टक्सल ऑप की एक है कि ये फर्स्ट ऑपर को रिटार हुआ है तो तुम समझते हो ना झाल से प्रियल से तो पेंशन कांट ही परस्ट फेप पर, फेप के महने में उसने क्या कर लिया, 60% पेंशन कम्यूट कर लिया, तो October, November, December, जैन, यह चार महने होते हैं, यहाँ पर 5000, 5000, 5000 इसको मिला होगा, फिर उसने क्या कर लिया, 60% कम्यूट कर लिया जो कम्यूट कर या भाड में जाने दो मुझे बताओ फेव और मार्च में उसको पेंशन मिला होगा की नहीं मिला होगा कि इस पूरे साल भर में यह 20,000 होता है और यह 4,000 होता है 24,000 इसको साल भर में अनकम्यूटेट पेंशन मिला है बोलो यह 24,000 निकालना ही difficult होता है बाकी तो आसान है 60% पेंशन 3,000 रुपिद मिला था तो मुझे फूल पेंशन बता सकता है क्या कोई कि फूल पेंशन कितना आएगा फूल पेंशन कितना आएगा अगर त्रिलएक सिस्टी पर्सेंट इसको तो फूल पेंशन कितना आएगा इघना इतना टाइंट फूल से फूल पेंशन है त्री लग डिवाइट पैस्टी पर्सेंट इसकोल टॉ फैलाइक अब हम बात करेंगी एक जम्स्यंस की ठीक है ना government employee होगा तो कितना taxable government employee होगा तो सरो तीनलाग रुपया मिला तीनलाग रुपय एक्जूंप हो जएगा XFR और यह वाला टैक्सेबल होगा गवन्यग्स इंप्लाइब को भी एक्जूंप् 업 और है किपनें इंपॉर्टन नहीं है ग्राइचुटी मिला तो पांच लग का कितना परसेंट एक्जम्ट हो जाएगा फिर यहां पर कितना वन बाइचुटी मिला तो आपका अंसर आएगा तो यहां पर कितना टैक्सेबल आएगा टैक्सेबल ग्रैचुटी कितना आएगा जल्दी बोलो पहला लमसम वाला बता दो तीन लाक आपको मिला था इन लाक मिला था उसमें का 166 666 एक्जम्ट हो गया तो 133 333 टैक्सेबल हो जाएगा एम राइट प्लस यह 24,000 तो था ही था तो 133 प्लस 24,000 अगर मैं करता हूं तो मेरा आ जाता है प्राविट सेटर एम्प्लोई डिड नॉट रिसीव एनी ग्रैचुटी सर इसने ग्रैचुटी मिला नहीं तो कितना फाइला का कितना एक्जम्ट इसमें से 3 लाक माइनस कर दो तो 50,000 जो आपका आता है टैक्सेबल ग्रैचुटी में 50,000 लंसम वाला आ गया और उपर का 24,000 तो था ही हो तो सब को ही होना है तो इसका अंसर 74,000 अग्रैचुटी में यह confusion भी होता है हम लोग टैक्सेबल की बात करें क्वेशन ने बहुत क्लियरली बोला है कि टैक्सेबल निकालो एक्जम नहीं निकालने बोला है ठीक है ना तो यह बात क्लियर है कर लोगे homework में यह question जल्दी बोलो यह देखो मैं दिखाता हूं आपका उनसर यहापर 24,000 मिल यह बूलो मत ठीक है ना यह मिलते ही रहेगा तो यह टू मन्त का था तो यह 24,000 आ गया क्योंकि यह गवर्मेंट एंप्लोई यह 3,000 मिला 3,000 एक जब नहीं ला गया तो यह 24,000 आ गया प्रावेट सेक्टर एंप्लोई अगर होता तो क्या होता सर 24,000 तो यह आना ही था लेकि है पोगा मतलब क्या मिला निगा चुटी नहीं मिला अधर वाला जनरल के टिगरी वाला तो 24,000 तो यह तो फिर से में एक 5-6 मिनिट का ब्रेक लेता हूं वी विल स्टार्ट अट 930 और हम लोग लीविन कैश्मिंट करेंगे ओके लेट सी यह एट 930 हुआ है